हे फ्रेंड्स, तो जिसका इंतजार फैंस को ऑफिशियली था वो हो गया है, यानी कि टाइटल के अकॉर्डिंग मैं बात कर रहा हूँ सुपरमैन की अनाउंस की गई फिल्म और उसके टाइटल के साथ साथ रिलीज डेट के बारे में, जिनमें सबसे पहले ही बात कर ली जाए इस फिल्म के टाइटल की, तो फिल्म का ऑफिशियल टाइटल सुपरमैन लेगेसी रखा गया है, जो चीज इसी बात की कंफर्मेशन कर देती है कि ये फिल्म पूरी तरीके से सुपरमैन के कैरेक्टर उसके पूरे यूनिवर्स को बहुत ही अच्छा खासा जस्टिस देगी। जिनमें अब बात करें इस फिल्म की ऑफिशियल रिलीज डेट की, तो ये फिल्म भी ठीक मैट रीव्स के बैटमैन 2 फिल्म की तरह साल 2025 की रिलीज के स्लेट में ही है, जिसकी मैंने क्या आपने भी उम्मीद लगा कर रखी होगी कि ये फिल्म इसी ईयर में आएगी, उससे पहले बिल्कुल भी नहीं। लेकिन किसी ने ये नहीं सोचा था कि ये फिल्म सीधे 11 जुलाई की ऑफिशियल रिलीज डेट पर रिलीज होगी, जिसमें अगर देखा जाए तो सबसे पहले मैट रीव्स की बैटमैन 2 फिल्म को रिलीज होना चाहिए था, जो कि 3 अक्टूबर की ऑफिशियल रिलीज पर है। लेकिन खैर, अब ऑफिशियली टाइटल के साथ साथ रिलीज डेट कंफर्म की गई है तो उससे बदला भी नहीं जा सकता। जिसके बाद बात करें तो इस फिल्म का पूरा का पूरा कमांड James Gunn की ही कंफर्मेशन के अकॉर्डिंग उन्हीं के अंडर है, यानी कि उन्होंने ही इस फिल्म की कहानी लिखी है जो कि वो अब भी लिख रहे हैं, शायद इसी चीज को दिमाग में रखकर कि वो फैंस को बेस्ट से बेस्ट फिल्म डिलीवर करे। जिनकी अगर बात पर आपको भरोसा नहीं तो अगर उनकी स्टेटमेंट की ही बात की जाए तो उन्होंने अपनी स्टेटमेंट में भी ये बात हेनरी कैविल को लेकर क्लियर की है कि वो अपने इस विजन में उन्हें एज ए सुपरमैन बिल्कुल भी फिट नहीं मानते, जबकि उन्होंने ये कहानी बिल्कुल ही फ्रेश तौर पर लिखी हुई है। यानी James Gunn ने यहाँ पर एक्टर नहीं बल्कि कंटेंट की कदर की है, जिस बारे में मैं भी आपको बार-बार बोलता ही रहता हूँ कि कंटेंट ही किंग है, और अगर उसमें प्रेजेंटेशन का कमाल और एक्टर्स अपना 100% दे तो मटेरियल बहुत नहीं बल्कि काफी ज्यादा अच्छा निकल कर आता है। जिससे ये बात तो बिल्कुल साफ है कि James Gunn हेनरी कैविल को हेट नहीं बल्कि अपने कंटेंट से बहुत ज्यादा प्यार करते हैं, जिसमें वो स्टार्स के कहने पर अपने इस विजन को बिल्कुल भी बदलना नहीं चाहते। इसलिए हेनरी कैविल की वो लंबी मीटिंग अगेन James Gunn और उनकी टीम के साथ पूरी तरीके से फेल रही थी, तब जाकर ये ऑफिशियल अनाउंसमेंट निकल कर आई है, जिस बारे में अब बनती है आपकी राय, जो आप मुझे इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिखकर बता सकते हैं। क्योंकि अब वक्त है मेरी तरफ से इस वीडियो को यहीं पर खत्म करने का। बाकी मैं हूं अजीज, मिलूंगा आपसे जल्द ही दूसरी किसी वीडियो में। Till then bye.